नमस्ते आपने इस वीडियो पे क्लिक किया मतलब आप खुद को या किसी और को इस बीमारी से ठिक करना चाहते हैं तो काफी अच्छी बात है यह आप कर पाओगे इस वीडियो में आप जानेंगे कि इस बीमारी के पेछे कारण यानि कौन सी सोच कैसे विचार या भावनाए जिमेवार है और उस नेगेटिव भावनाव की जगह कैसी पोजिटिव फिलिंग्स या सकारात्मक सोच या पोजिटिव विचार करना है यह आप जानेंगे इसकी विश्तुरुत जानकारी के लिए आप इस वीडियो सीरीस का इंट्रोल अलेक्टरी वीडियो देख लिजि रिपिटेडली बार-बार आप इसे करते रहें आपको सुबह उठते ही तुरंत और रात को सोने से जश्ट पहले आँख बंद करके बैठना है और इस अफर्मेशंस को मन ही मन रटते रहना है साथ ही पोजिटिव फिलिंग्स भी लाने की कोशिस करें जैसे की ध्यान में मे बैठे हो वैसे बैठकर करें तो ज्यादा अच्छा है पांच मिनिट दस मिनिट पंद्रा मिनिट जितना ज्यादा आप पोजिटिव स्टेट्मेंट्स यानि अफर्मेशंस को दोहराओंगे उतना ज्यादा अच्छा है और बाकी पूरे दिन भी कभी भी कहीं भी आप इसे मन ही मन बोल सकते हो या एक डायरी बना कर रोज 21 बार इसे लिख भी सकते हो अब हम जानेंगे दो बिमारियां गेस्ट्राइट्रिस यानि जठर पे सुजन और पेप्टिकल सर पेट में छाला इन दोनों ही बिमारी या समस्या का कारण है यह विचार या यह भाव सर्वनास का भाव, कमनसीबी का भाव, नई चीजों का डर, यह मान्यता की आप इतने अच्छे नहीं है खुद अच्छे ना होने की भावना या लंबे समय की अनिस्चित्ता और इस बिमारी को दूर करने के लिए नई विचार प्रक्रिया यानि उपाई है यह अफर्मेसंस मैं अपने आपको प्रेम और पशंद करता हूँ मैं सुरक्षित हूँ All is well, सब अच्छा है मैं खुद को स्विकार करता हूँ मैं खुद के साथ सहज हूँ मैं अदभूत हूँ